शिवलिंग के कितने प्रकार हैं और हर एक का क्या महत्व होता है? शिव का अर्थ शुभ और लिंग का अर्थ ज्योतिपिंड। शिवलिंग ब्रह्मांड या ब्रह्मांडीय अंडे के आकार का प्रतिनिधित्व करता है। दो प्रकार के शिवलिंग होते हैं। पहला उल्कापिंड की तरह काला अंडाकार लिए हुए, इस तरह के शिवलिंग को ही ज्योतिर्लिंग कहते हैं। दूसरा मानव द्वारा निर्मित पत्थर से बना शिवलिंग होता है, इसे शिवलिंग कहा जाता है। शिवलिंग ब्रह्मांड और ब्रह्मांड की समग्रता का प्रतिनिधित्व करता है। ब्रह्मांड अंडाकार ही है जो एक अंडाकार शिवलिंग की तरह नजर आता है। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल नारद वचन पर। दोस्तों, आज की वीडियो बेहद खास होने जा रही है क्योंकि आज हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं शिवलिंग के कितने प्रकार होते हैं और कौन-कौन से शिवलिंग की पूजा करने से हमें क्या-क्या फल मिलता है। क्या शिवलिंग की पूजा करने से हमारे जीवन स्तर में सुधार आएगा या हमारी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी या हम अपने जीवन में सफल होंगे? कौन से शिवलिंग की पूजा करने से क्या फल मिलेगा? आइए जानते हैं विस्तार से। दोस्तों, वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा क्योंकि यदि आपके ऊपर महादेव की कृपा होगी तभी आप इस वीडियो को देख पाएंगे। तो दोस्तों, वीडियो में बने रहे, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। महादेव आपकी कैसे भी मनोकामना को जरूर पूर्ण करेंगे। आइए शुरू करते हैं। शिवलिंग के प्रमुख दो प्रकार अंडाकार और पारद शिवलिंग के अलावा शिवलिंग के मुख्यतः छह प्रकार बताए गए हैं। देवलिंग, जिस शिवलिंग को देवताओं या अन्य प्राणियों द्वारा स्थापित किया गया हो उसे देवलिंग कहते हैं। वर्तमान समय में धरती पर मूल पारंपरिक रूप से यह देवताओं के लिए पूजित है। आसुरलिंग, असुरों द्वारा जिसकी पूजा की जाए वह असुरलिंग। रावण ने एक शिवलिंग स्थापित किया था जो असुरलिंग था। देवताओं से द्वेष रखने वाले रावण की तरह शिव के असुर या दैत्य परम भक्त रहे हैं। अर्शलिंग, प्राचीन काल में अगस्त्य मुनि जैसे संतों द्वारा स्थापित इस तरह के लिंग की पूजा की जाती थी। पुराण लिंग, पौराणिक काल के व्यक्तियों द्वारा स्थापित शिवलिंग को पुराण शिवलिंग कहा गया है। इस लिंग की पूजा पुराणिकों द्वारा की जाती है। मनुष्य लिंग, प्राचीन काल या मध्यकाल में ऐतिहासिक महापुरुषों, अमीरों, राजा महाराजाओं द्वारा स्थापित किए गए लिंग को मनुष्य शिवलिंग कहा गया है। स्वयंभू लिंग, भगवान शिव किसी कारणवश स्वयं शिवलिंग के रूप में प्रकट होते हैं।
इस तरह के शिवलिंग को स्वयंभू शिवलिंग कहते हैं। भारत में स्वयंभू शिवलिंग कई जगहों पर हैं। वरदान स्वरूप जहां शिव स्वयं प्रकट हुए थे। भक्त लोग भगवान शिव के प्रतीक शिवलिंग को अपनी श्रद्धा अनुसार भिन्न भिन्न तरीके से बनाकर उनकी पूजा अर्चना करते हैं। भगवान राम ने भी एक शिवलिंग रामेश्वरम में बनाया था। कहते हैं कि यह एक विशेष प्रकार की रेत का था जिसने बाद में ठोस रूप ले लिया था। शिवलिंग के और प्रकार और उनके महत्व। एक मिश्री चीनी से बने शिवलिंग की पूजा से रोगों का नाश होकर सभी प्रकार से सुखप्रद होती हैं। दो सौंठ मिर्च पीपल के चूर्ण में नमक मिलाकर बने शिवलिंग की पूजा से वशीकरण और अभिचार कर्म के लिए किया जाता है। तीन फूलों से बने शिवलिंग की पूजा से भूमिभवन की प्राप्ति होती है। चार जौ, गेहूं, चावल तीनों का एक समान भाग में मिश्रण कर आटे के बने शिवलिंग की पूजा से परिवार में सुख समृद्धि एवं संतान का लाभ होकर रोग से रक्षा होती है। पांच किसी भी फल को शिवलिंग के समान रखकर उसकी पूजा करने से फलवाटिका में अधिक उत्तम फल होता है। छह यज्ञ की भस्म से बने शिवलिंग की पूजा से अभीष्ट सिद्धियां प्राप्त होती हैं। सात यदि बांस के अंकुर को शिवलिंग के समान काटकर पूजा करने से वंश वृद्धि होती है। आठ दही को कपड़े में बांधकर निचोड़ देने के पश्चात उससे जो शिवलिंग बनता है उसका पूजन करने से समस्त सुख एवं धन की प्राप्ति होती है। नौ गुड़ से बने शिवलिंग में अन्न चिपकाकर शिवलिंग बनाकर पूजा करने से कृषि उत्पादन में वृद्धि होती है। दस आंवले से बने शिवलिंग का रुद्राभिषेक करने से मुक्ति प्राप्त होती है। ग्यारह कपूर से बने शिवलिंग का पूजन करने से आध्यात्मिक उन्नति प्रदत्त एवं मुक्ति प्रदत्त होता है। बारह यदि दुर्वा को शिवलिंग के आकार में गूंथकर उसकी पूजा करने से अकाल मृत्यु का भय दूर हो जाता है। तेरह स्फटिक के शिवलिंग का पूजन करने से व्यक्ति की सभी अभीष्ट कामनाओं को पूर्ण करने में समर्थ हैं। चौदह मोती के बने शिवलिंग का पूजन स्त्री के सौभाग्य में वृद्धि करता है। पंद्रह स्वर्ण निर्मित शिवलिंग का पूजन करने से समस्त सुख समृद्धि की वृद्धि होती है। सोलह चांदी के बने शिवलिंग का पूजन करने से धन धान्य बढ़ाता है। सत्रह पीपल की लकड़ी से बना शिवलिंग दरिद्रता का निवारण करता है।
अठारह लहसुनिया से बना शिवलिंग शत्रुओं का नाश कर विजय प्रदत्त होता है। उन्नीस बिबर के मिट्टी के बने शिवलिंग का पूजन विषैले प्राणियों से रक्षा करता है। बीस पारद शिवलिंग का अभिषेक सर्वोत्कृष्ट माना गया है। घर में पारद शिवलिंग सौभाग्य, शांति, स्वास्थ्य एवं सुरक्षा के लिए अत्यधिक सौभाग्यशाली है। दुकान, ऑफिस व फैक्ट्री में व्यापारी को बढ़ाए के लिए पारद शिवलिंग का पूजन एक अचूक उपाय है। शिवलिंग का मात्र दर्शन ही व्यक्ति को सौभाग्यशाली बना देता है। इसके लिए किसी प्राण प्रतिष्ठा की आवश्यकता नहीं है, पर इसके ज्यादा लाभ उठाने के लिए पूजन विधि की जानी चाहिए। दोस्तों, यह थी हमारी आज की प्रस्तुति। कैसी लगी आपको कमेंट करके जरूर बताइएगा। धन्यवाद आप सभी का। हर हर महादेव। श्री।